Hello friends, welcome back our YouTube channel. आज हम पढ़ने जा रहे हैं रुक्मणी पब्लिकेशन के जो जितने एमसीक्यू दिए हैं साइंस के, वो हम अपने इस वीडियो लेक्चर में पूरा कवर करेंगे और हम धीरे धीरे इनको पूरा कवर करते जाएंगे। हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है प्रकाश वर्ष इकाई है। प्रकाश वर्ष इकाई है क्या? दूरी की, दूरी की प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। अब question number next, question number next है हमारा पार्सेक इकाई है। पार्सेक किसकी इकाई है? पार्सेक भी दूरी की इकाई है। हम आपको नॉलेज के लिए बता दें, पार्सेक जो है दूरी की सबसे बड़ी इकाई है और इससे छोटी क्या है? प्रकाश वर्ष। एक प्रकाश वर्ष में तीन दशमलव दो छः, मतलब एक पार्सेक में तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष होते हैं। कितने? एक पार्सेक में तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष होते हैं। Question number next, question number तीसरा है पास्कल इकाई है। पास्कल किसकी इकाई है? पास्कल हम दाब की इकाई है। अगर ऑप्शन ए की बात करें, आर्द्रता की इकाई क्या है? आर्द्रता की इकाई है ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। क्या है? ग्राम प्रति सेंटीमीटर। अगर हम यही देख लेते हैं वर्षा, इस ऑप्शन सी वर्षा की इकाई क्या है? तो मिलीमीटर। वर्षा को मिलीमीटर में नापते हैं और तापमान को केल्विन में नापते हैं। ऑप्शन डी तापमान को केल्विन में नापते हैं। अब question number four, question number four है हमारा अदिश राशि। अदिश राशि क्या है? ऊर्जा। ऊर्जा जो हमारी है अदिश राशि है। Question number five, question number five है हमारा शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का की क्या समान रहता है? तो हमारा त्वरण, त्वरण option C is the right answer, हमारा त्वरण समान रहता है। अब रॉकेट, ऑप्शन नंबर मतलब क्वेश्चन नंबर सिक्स, रॉकेट किसके किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करता है? तो रॉकेट हमारा संवेग संरक्षण का सिद्धांत पर काम करता है और संवेग संरक्षण न्यूटन का द्वितीय नियम है। क्या? न्यूटन का द्वितीय नियम है। अब question number seven, question number seven है चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं और इसके द्वारा समझा जा सकता है क्या? इसके द्वारा क्या समझा जा सकता है? तो हमारा न्यूटन का प्रथम नियम, न्यूटन का प्रथम नियम, न्यूटन के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम भी कहते हैं और गैलीलियो का भी नियम कहते हैं। अगर हम यही न्यूटन के प्रथम नियम की बात कर लें तो हमको न्यूटन के प्रथम नियम को क्या कहते हैं? अगर हम इसके विस्तार से बात करें तो एक समान गति से सरल रेखा में गतिमान वस्तु या विरामावस्था में वस्तु की अवस्था में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। मतलब जब तक वो, क्योंकि जो वस्तु है वो अपनी स्थिर अवस्था में रहना चाहती है। अगर कोई गतिमान वस्तु है तो वो गति की ही अवस्था में रहना चाहती है, क्योंकि बाह्य बल का मतलब कोई वस्तु गतिमान है तो बाह्य बल वस्तु बल का मतलब होता है या हवा का वेग या कोई घर्षण काम करेगा तब तो वस्तु रुकेगी ना। तो इसलिए हमारा ये न्यूटन का द्वितीय नियम, इसको हम अर्थात इस, इस तरह भी कह सकते हैं कि सभी वस्तु अपनी प्रारंभिक अवस्था बनाए रखना चाहती हैं। क्या सभी वस्तु अपनी प्रारंभिक अवस्था बड़ा बनाए रखना चाहती हैं। और हमारा दूसरा मतलब पॉइंट नंबर दूसरा हम देख सकते हैं कि रुकी हुई गाड़ी के अचानक चल चल पड़ने पर बैठे हुई व्यक्ति व्यक्ति या यात्री पीछे की ओर झुक जाते हैं। और पेड़ की टहनियों को हिलाने से फलों का गिरना, ये भी सब न्यूटन के प्रथम नियम के उदाहरण है। और अगर ऑप्शन सी की बात करें न्यूटन का द्वितीय नियम, तो न्यूटन का द्वितीय नियम अभी हम आपको पढ़ चुके हैं, क्या संवेग संरक्षण का नियम, ये तो न्यूटन का द्वितीय नियम है। न्यूटन के द्वितीय नियम के उदाहरण की अगर बात करें तो उदाहरण का बात करें तो गेंद को कैच कैच मतलब गेंद को जब खिलाड़ी कैच करते हैं तो वो वो गेंद की ही दिशा में हाथ पीछे की तरफ मोड़ते हैं, हाथ पीछे की तरफ खींचते हैं कि जिससे खिलाड़ी के हाथ में चोट या ठोकर कम लगे या ना लगे। अगर इसके नियम की बात करें तो इसका नियम क्या है, इसका नियम किसी वस्तु पर आरोपित बल बल की दिशा उस बल में त्वरण के गुणनफल के बराबर होती है। कि कैसे, फिर से किसी वस्तु पर आरोपित बल वस्तु उस वस्तु के द्रव्यमान तथा क्या उस वस्तु के द्रव्यमान तथा बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण के गुणनफल के बराबर होते हैं। यह हमारा न्यूटन का द्वितीय नियम हो जाएगा। और न्यूटन का तृतीय नियम तो सबको पता ही है कि जब क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है, इसे न्यूटन का तृतीय नियम भी कहते हैं। और इसके उदाहरण की बात करें तो जब बंदूक से गोली दागते हैं तो अपन वो विपरीत मतलब पीछे की तरफ विपरीत दिशा में धक्का देती है, क्या धक्का देती है। और अगर इसके मतलब एग्जाम्पल की बात करें, मतलब इसका नियम क्या है, इसका नियम की बात करें तो इसका नियम है प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है, जिसे न्यूटन का तृतीय नियम कहते हैं। Question number next, question number next है हमारा एट। क्वेश्चन नंबर एट है शरीर का वजन। शरीर का वजन हम बात करें तो हमारा क्या ध्रुवों पर अधिकतम होता है, क्या ध्रुवों पर, ध्रुवों पर शरीर का वजन अधिकतम होता है। Question number nine, question number nine हमारा जड़त्व आघूर्ण व कोणीय त्वरण का गुणनफल होता है। जड़त्व आघूर्ण, क्या जड़त्व आघूर्ण व कोणीय कोणीय त्वरण का गुणनफल होता है, क्या टार्क, टार्क हमारा option A, option B, B right answer हो जाएगा टार्क। अब question number ten, question number ten है जल के आयतन में क्या परिवर्तित होगा यदि नाइन अंश सेंटीग्रेड से गिरा कर थ्री अंश सेंटीग्रेड कर दिया जाए। अगर नौ अंश से गिरा कर तीन अंश कर दिया जाए तो क्या प्रभाव पड़ेगा, आयतन पहले घटेगा फिर बाद में बढ़ेगा। ये किस ऑप्शन में दिया है, ये ऑप्शन सी में दिया है, इसलिए हमारा सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्या सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब question number next, question number next देख रहे हैं ग्यारह, क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारा पानी का घनत्व अधिकतम होता है। पानी का अंश जो अधिकतम होता है क्या चार अंश सेंटीग्रेड पर होता है। पानी का अंश अधिकतम चार घन सेंटी सेंटीग्रेड में होता है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है, कितना भाग रहता है, तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा। कितना, एक बटे नाइन भाग, एक बटे नाइन भाग हमारा उसके ऊपर रहता है। Question number thirteen, question number thirteen है साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब।
कैसा रहता है? वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। कितना? वायुमंडलीय दाब से अधिक हो है, होता है। अब question number next, question number next है, सूर्य में निरंतर ऊर्जा का सृजन किस कारण होता है? सूर्य जो हमारी ऊर्जा है इसमें निरंतर जो हमारा हरदम पृथ्वी, जीव जंतु और सौर ऊर्जा जो चलते हैं, आखिर हम बात करें कि सूर्य में ऊर्जा कहाँ से आती है। अगर हम सूर्य की ऊर्जा की बात करें तो क्या इसमें नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है? क्या नाभिकीय संलयन? A A is the right answer हमारा हो जाएगा। क्या A is the right answer. अब question number fifteen, question number fifteen है, जब एक चल वस्तु की गति दोगुनी हो जाती है, जब एक चल वस्तु की वस्तु की गति दोगुनी हो जाती है तो उसकी गति गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा कैसी हो जाएगी? उसकी गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्या गतिज ऊर्जा चार गुना हो जाएगी? और दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? अगर हम दूध से क्रीम निकालने की बात करें तो कौन सा बल लगता है? अपकेंद्रीय बल। अपकेंद्रीय बल दूध से क्रीम निकालने में लगता है। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और अपकेंद्रीय बल जो हमारी वॉशिंग मशीन होती है, कपड़े धोने वाली वॉशिंग मशीन, ये भी अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर काम करती है। कैसे? अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर काम करती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारा, लोलक की कालावधि, लोलक की कालावधि किस पर निर्भर करती है? ऑप्शन डैश दिया है तो इसका किस पर निर्भर करती है? और लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। किसके ऊपर निर्भर करती है? लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। Question number eighteen, question number eighteen हमारा, किसी तरह लोलक की लंबाई चार परसेंट, फोर परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल, अगर हम किसी लोलक की लंबाई को चार परसेंट बढ़ा देते हैं, कितना? चार परसेंट बढ़ा देते हैं, तो उसका आवर्तकाल क्या? आवर्तकाल उसका दो परसेंट बढ़ जाएगा। कितना? Option B is the right answer. Option B right हमारा दो अंश तक बढ़ जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा, श्यानता की इकाई क्या है? श्यानता की इकाई है poise, poise. Option A is the right answer, A is the right answer हमारा हो जाएगा। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में, ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है। अगर ध्वनि तरंगों की प्रकृति की बात की जाए तो ऑप्शन बी, ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्या अनुदैर्ध्य होती है? ध्वनि की प्रकृति क्या होती है? अनुदैर्ध्य होती है, अनुदैर्ध्य। ऑप्शन नंबर हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। अब हम चलते हैं question number twenty one, twenty पराश्रव्य वे ध्वनियाँ हैं जिनकी आवृत्ति होती है। पराश्रव्य वे ध्वनियाँ हैं जिनकी आवृत्ति होती है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक, बीस हजार हर्ट्ज से अधिक। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Question number twenty two, question number twenty two हमारा, वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। यदि दाब बढ़ाकर दोगुना कर दिया जाए तो ध्वनि की चाल होगी। ये हम बता दें आपको कि ध्वनि की चाल अपरिवर्तित रहेगी, मतलब इसकी option B is the right answer हो जाएगा। 332 मीटर प्रति सेकंड ही रहेगी क्योंकि दाब का ध्वनि में कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अब क्वेश्चन नंबर 23 है, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है। ध्वनि की चाल अधिकतम होती है किसमें होती है? अगर इसमें बात की जाए तो ध्वनि की चाल जो होती है ठोसों में अधिकतम होती है। किसमें? ठोसों में। ठोस का ऑप्शन किसमें दिया है? इस्पात। देखो निर्वात तो कोई माध्यम, निर्वात में ध्वनि गमन ही नहीं करती, वायु में ध्वनि गमन करती है, जल में कम करती है, तो वायु जल तो ठोस है ही नहीं। और क्या हमारा बता, इस्पात, इस्पात जो है, इस्पात में ध्वनि की चाल अधिकतम होती है, हमारा D is the right answer हो जाएगा। अब हम यहीं पर बात कर लें कि वायु में हमारी ध्वनि की चाल कितना, अभी हम क्वेश्चन में पढ़ चुके हैं, 332 मीटर प्रति सेकेंड होती है। अगर निर्वात में बात करें ऑप्शन बी, तो निर्वात में ध्वनि गमन नहीं करती, निर्वात में ध्वनि गमन नहीं करती। अगर यहीं पर जल में बात करें तो अप्रोक्स लगभग की बात करें तो चौदह सौ तिरासी, कितना चौदह सौ तिरासी मीटर प्रति सेकेंड होती है। और इस्पात में सबसे अधिक, इस्पात में, इस्पात के अंदर लोहा भी आ जाता है, स्टील भी आ जाता है, तो लोहा में होती है इक्यावन सौ तीस मीटर प्रति सेकेंड और स्टील में होती है चौंसठ सौ बीस मीटर प्रति सेकेंड। स्टील में सबसे ज़्यादा होती है ध्वनि की चाल इस्पात में। अब question number next, question number next हमारा 24 है, 24 में है वायु में ध्वनि का वेग लगभग, वायु में अभी हम आपको बता चुके हैं कितना, option A is the right answer हो जाएगा, 332 मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा A is the right answer हो जाएगा। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 में। 25 हमारा क्वेश्चन नंबर है, ध्वनि तरंगे किसके कारण प्रतिध्वनि इको उत्पन्न करती हैं? प्रतिध्वनि को हम इको भी कहते हैं, किसके कारण? परावर्तन के कारण। ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर 26 में चलते हैं। 26 है, किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाले उतार चढ़ाव को कह, कहते हैं, उतार चढ़ाव को कहते हैं, क्या कहते हैं? उतार चढ़ाव को डॉपलर प्रभाव कहते हैं। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर 27 में चलते हैं। 27 है हमारा, कैल्विन मान में मानव शरीर का सामान्य ताप है। कैल्विन मान में मानव शरीर का सामान्य ताप कितना है? 310। ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब हम चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर 28 में। 28 है, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे। अगर इसकी बात करें तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। में कितना माइनस फोर्टी अंश, माइनस चालीस अंश में हमारा कितना सेल्सियस और फारेनहाइट समान होते हैं, इसमें दोनों समान होते हैं। अब हम चल रहे हैं ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन हमारा क्वेश्चन है, किसी मनुष्य के शरीर का ताप तापमान कितना होता है? समान तापमान, समान फारेनहाइट, सब में फारेनहाइट दिया है तो हमको फारेनहाइट में चेक करते हैं। ये तो सारे बच्चों को पता होगा, क्योंकि फिर भी बताना तो नहीं चाहते, मगर आपको बता दे रहे हैं कितना, ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। एग्जैक्ट होता है अट्ठानवे दशमलव सिक्स अंश फारेनहाइट, मगर हम इसमें लगभग में, इसमें लगभग में दिया भी है कितना, अट्ठानवे फारेनहाइट। अगर हम इसको सेल्सियस में बात करें, सेल्सियस में कितना होता है, अगर हम सेल्सियस में बात करें, एग्जैक्ट की बात करें तो कितना होता है, छत्तीस दशमलव नौ अंश सेंटीग्रेड। अगर हम इसको अप्रोक्स लगभग भी बात करें तो कितना, सैंतीस अंश सेंटीग्रेड होता है।
अब हम चल रहे हैं question number thirty. Question number thirty है हमारा, निम्नलिखित द्रवों में से कौन सा ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? ऊष्मा का कौन अच्छा बहुत अधिक अच्छा चालक है? क्या पारा? ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये हमारा राइट है, पारा जो है ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक होता है। और क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टी वन, थर्टी वन हमारा क्वेश्चन है, किसी द्रव का उसके क्वथनांक से पूर्व उसके वाष्प में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अगर हम उसके क्वथनांक से पूर्व द्रव में, द्रव को वाष्प में बदलने की प्रक्रिया की बात हो जाए तो क्या हमारा ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाए? वाष्पीकरण, वाष्पीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? वाष्पीकरण। अब हम चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में। थर्टी टू है, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम जो है हमारा किसकी अवधारणा की पुष्टि करता है? ऊर्जा संरक्षण की। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऊर्जा संरक्षण की। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टी थ्री है, माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति है। प्रकाश की गति कैसी है? माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति बढ़ती है। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर हम चलते हैं थर्टी फोर। थर्टी फोर हमारा चंद्र ग्रहण घटित होता है। चंद्र ग्रहण कब घटित होता है? अगर इसकी बात की जाए तो ये कब होता है? पूर्णिमा में होता है। क्या पूर्णिमा में? चंद्र ग्रहण पूर्णिमा में होता है। आपके लिए नॉलेज के लिए हम और यहीं पर क्वेश्चन, अगर यही क्वेश्चन उठ जाए कि सूर्य ग्रहण कब होता है, तो सूर्य ग्रहण जो है अमावस्या के दिन होता है। सूर्य ग्रहण अमावस्या के दिन और चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन होता है। Question number thirty five, question number thirty five है, एक समतल दर्पण पर आपतित किरण साठ अंश का कोण बनाती है। क्या एक समतल दर्पण पर आपतित किरण साठ अंश का कोण बनाती है? तो परावर्तन कोण होगा कितना? हम बता दें आपको, परावर्तन कोण जो है समान ही रहेगा। कितना समान? ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। कितना समान का मतलब साठ अंश ही रहेगा। अब हम question number next thirty six, thirty six हमारा क्वेश्चन है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है, कहाँ जाता है? हीरे से कांच में। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर, हीरे से कांच में। Question number next, question number next हमारा है, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है। आकाश का रंग जो नीला प्रतीत होता है प्रकीर्णन के कारण। ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। और अब यही क्वेश्चन आ गया कि समुद्र का रंग कैसा, समुद्र का रंग नीला प्रतीत होता है, तो हम आपको बता दें समुद्र, ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी है हमारा आकाश के परावर्तन तथा जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। क्या? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। Option B is the right answer हो जाएगा। Option B is the right answer हो जाएगा। अब हम question number thirty nine, thirty nine question है, मोटर कारों के पास दृश्य के लिए, पास दृश्य मतलब पीछे के दृश्य के लिए कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? मोटर गाड़ियों में जो हम पीछे देखने के लिए जो साइड शीशा होता है, लेफ्ट हैंड वाला शीशा, उसमें कौन सा लेंस प्रयुक्त होता है? तो कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? अगर इसमें बात की जाए तो इसमें उत्तल दर्पण। क्या अगर कोई वस्तु को हमको छोटा करके देखना है तो उत्तल वस्तु, उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण। अगर कोई, अगर उसकी बात किया जाए तो लेंस भी आ जाता है, अगर आंखों से देखना तो लेंस, अगर शीशे की बात हो जाए तो दर्पण। तो क्या उत्तल दर्पण। अगर कोई चीज़ को हमको बड़ा करके देखना है, अर्थात जैसे डॉक्टर लोग दांत या कान का चेक करते हैं तो कैसे चेक करते हैं, वो हमारा लेंस होता है, वो हमारा दर्पण होता है, अवतल दर्पण होता है। और मोटर गाड़ियों में जो पीछे वाला जिसको छोटा करके देखना होता है तो क्या उत्तल दर्शन, उत्तल दर्पण होता है। तो ऑप्शन हमारा डी राइट आंसर हो जाएगा। क्या D is the right answer हो जाएगा। हम अब चल रहे हैं question number forty. Question number forty है, मानव आँख की रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? हमारा ए आंसर जो है सही हो जाएगा। ए हमारा है वास्तविक तथा उल्टा। कैसा बनता है? वास्तविक तथा उल्टा बनता है। मानव आंख की रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? वास्तविक तथा उल्टा बनता है। A is the right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टी वन है, पानी में हवा का बुलबुला वैसे ही काम करेगा जैसे कि, कैसे का पानी में हवा का बुलबुला वैसे ही काम करेगा जैसे कि, जैसे अवतल लेंस काम करता है। अवतल lens, D is the right answer हो जाएगा। अवतल लेंस जैसे काम करते हैं वैसे ही पानी में हवा का बुलबुला काम करता है। अब हम क्वेश्चन नंबर चल रहे हैं फोर्टी टू। फोर्टी टू है हमारा, लाल कांच को अधिक ताप पर गर्म करने पर वह दिखाई देगा। लाल कांच को हम अधिक ताप पर गर्म करते हैं, अधिक ताप पर गर्म करते हैं तो वह दिखाई देगा क्या? हरा रंग का दिखाई देगा, हरा। B is the right answer हो जाएगा, हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, जब प्रकाश के लाल व हरे व नीले रंगों को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो वह परिणामी रंग होगा। परिणामी रंग कौन होगा? हमारा सफ़ेद होगा। परिणामी रंग जब लाल, हरे और नीले को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो हमारा वो option B is the right answer हो जाएगा, सफ़ेद हो जाएगा। अब हम चल रहे हैं क्वेश्चन फोर्टी फोर। फोर्टी फोर हमारा है, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में प्रयोग किया जाता है। निकट दृष्टि के दोष के चश्मे में प्रयोग, निकट, निकट में क्या? निकट में अवतल लेंस। क्या अवतल लेंस प्रयोग होता है निकट में, और दूर में उत्तल लेंस। हम आपको बता दें कि अगर आपको ये बहुत डाउट हो रहा है उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण, निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, इसमें बहुत, तो आप हमेशा के लिए क्या करें, दूर दृष्टि दोष, दूर में क्या निकल रहा ऊ, क्या निकल रहा ऊ, तो ऊ से हो गया उत्तल दर्पण। और निकट दृष्टि अगर दूर में उत्तल है तो निकट में अवतल होगा ही होगा, तो दूर में क्या होगा उत्तल, दूर, क्योंकि ऊ निकल रहा है तो दूर में उत्तल और वो निकट में अवतल लेंस। हमारा इसमें हो जाएगा C is the right answer हो जाएगा। क्या अवतल लेंस, निकट दृष्टि दोष की बात हो रही है तो इसलिए सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्या सी राइट आंसर हो गया। Question number next, question number next हमारा वस्तुओं के आवेशन किसके स्थानांतरण के कारण के फलस्वरूप होता है। आवेशन किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? हमारा ए राइट आंसर हो जाए। किसके? इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है। क्वेश्चन नंबर हमारा है फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स है हमारा सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व क्या है? सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व क्या है? अगर इसकी ये भी सबको पता होगा, विद्युत चालकता वाला तत्व सबको पता है कि चांदी, चांदी में विद्युत बहुत ज़्यादा चलती है, मगर जो सस्ता होने के कारण इसलिए लोग कॉपर, लोहा, एल्यूमिनियम का प्रयोग करते हैं, क्योंकि चांदी तो बहुत महंगी पड़ जाएगी तारों में भरने के लिए, मगर सर्वाधिक जो चालकता वाला तत्व है वो क्या चांदी हो जाएगा? चांदी A is the right answer हो जाएगा, हमारा ए राइट आंसर हो जाएगा। हम अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन में चलते हैं। अतिचालकता का लक्षण क्या है? अतिचालकता का लक्षण क्या है? उच्च पारगम्यता, A is the right answer. अतिचालकता का लक्षण क्या है? उच्च पारगम्यता, A is the right answer हो जाएगा हमारा। हम चल रहे हैं फोर्टी एट, फोर्टी एट क्वेश्चन में चल रहे हैं। दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में प्रयोग किया जाता है दूर। अब दूर में क्या ऊ, क्या दूर में बड़ा ऊ निकल रहा है, ऊ निकल रहा है तो ऊ से क्या उत्तल दर, उत्तल लेंस हो जाएगा, उत्तल लेंस होगा, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। दूर में उत्तल लेंस हमारा। अब आपको कभी नहीं भूलेगा हमारा, अगर ये वीडियो आप अच्छे से देख रहे हैं तो आपको ये क्वेश्चन कभी भूलेगा ही नहीं। आप ट्रिक से याद कर लिए कि दूर में ऊ और इसलिए उत्तल दर्पण, अगर दूर में उत्तल हो गया तो निकट में अवतल होगा ही होगा, क्योंकि दोनों बदल के होते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर 49, 49 हमारा क्वेश्चन हमारा है प्रत्यावर्ती धारा एसी को दिष्ट धारा डीसी में परिवर्तित करने वाली युक्ति को कहते हैं। क्या हमारा सी राइट आंसर होगा? क्या रेक्टिफायर कहते हैं? क्या कहते हैं rectifier? C is the right answer. अब हम क्वेश्चन नंबर चल रहे हैं फिफ्टी में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी हमारा है आदर्श, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है क्या अनंत होता है? हमारा डी राइट आंसर हो जाएगा, क्या अनंत होता, अनंत होता है। Thanks, thanks for watching. और हम अब इसके नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन अगले वीडियो में कराएंगे।